Hello friends, welcome to GK study. तो आज बात करेंगे HPSSC की तरफ से जो आपका एग्जाम होने वाला है क्लर्क का, यानी कि सेक्रेटरीट क्लर्क का नौ सौ बासठ। तो उससे रिलेटेड कुछ तीन इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आए हैं, उनको आप एक बार जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। ठीक है, तो जल्दी से बात करते हैं। सबसे पहले पहले नोटिफिकेशन के बारे में बात करते हैं। देखिए, जो पहला नोटिफिकेशन है वो उन लोगों के लिए है जिनको जो है वो बोला गया है कि आपने जो है वो आपका बोनाफाइड सर्टिफिकेट या फिर आपका जो है वो certificate of passing matric and plus two from any school institution situated within Himachal Pradesh, यानी कि जो लिस्ट यहां पर दी गई है उसके थ्रू आप चेकआउट कर सकते हैं। यहां पर एप्लीकेशन नंबर दिया गया है, नेम ऑफ कैंडिडेट दिया गया है, फादर नेम दिया गया है। जिनके भी यहां पर नाम दिए गए हैं अप्रॉक्स 86 कैंडिडेट के, उनको जो है वो विद इन थ्री डेज यानी कि तीन दिन के अंदर जो यहाँ पर ऑफिशियल ईमेल आईडी दी गई है उस पर जाकर जो है या तो आपको अपना बोनाफाइड हिमाचली सर्टिफिकेट जो है वो सबमिट करना है, या फिर अगर आपने हिमाचल से टेंथ या प्लस टू की है, दोनों की है, तो आपको उसके सर्टिफिकेट जो है वो आपको जो है वो सर्टिफिकेट डालने हैं। ठीक है, यानी कि इनको मेल करना है। तो ये तीन दिन के अंदर कर लीजिएगा जिस दिन नोटिफिकेशन आया है। आज के लिए आज जो है वो नोटिफिकेशन आया है, इसलिए मैंने आपको इंस्टेंट बता दिया है। तो आज ही जो है अगर आपका नाम इसमें है एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। ठीक है, तो आपको जो है वो सबमिट करना है। ठीक है, ये आपके पास जो है वो टाइम दिया गया है नौ सौ बासठ, जिनका भी जिन्होंने भी जो है वो एग्जाम भरा है। जैसे पहले पे नेहा कुमारी एप्लीकेशन नंबर four two four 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 zero three, उसके बाद नीलेश कुमार, ठीक है, भा, भारती देवी, गोल्डी कुमार, तो ये सारे नाम यहाँ पर दिए गए हैं। एक बार जरूर चेकआउट जो है वो जरूर कर लीजिएगा। ठीक है जी, नेक्स्ट जो आपका जो आप नोटिफिकेशन है वो है आपका related list of candidate whose ORA is complete but fee not received. ठीक है, तो ये रिजेक्शन लिस्ट है जिनका ORA जो है वो कंप्लीट नहीं हुआ है। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, तो यहाँ पर अप्रॉक्स जो है वो बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनकी रिजेक्शन लिस्ट में नाम आया है। ठीक है, और इनको कोई भी टाइम जो है वो नहीं मिलेगा। ऐसा मत सोचिएगा कि आपको भी जो है वो टाइम मिलेगा अगर आपने कंप्लीट नहीं किया है कंप्लीट करने का। तो अठारह सौ सतानवे के करीब जो है वो कैंडिडेट है जिनका जो ORA है वो कंप्लीट नहीं हुआ है और इनको जो है वो रिजेक्ट कर दिया गया है। तो अठारह सौ सत्तावन के करीब, अठारह सौ प्लस के करीब जो है वो फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं। अगर आपको लगता है कि बाय मिस्टेक आपका जो है वो रिजेक्ट हुआ है तो आप भी जो है वो ईमेल कर सकते हैं ऑफिशियल ईमेल पर जाकर, जो मैंने आपको पहले बताया था। अगर आपको लगता है बाय मिस्टेक आपका रिजेक्ट हुआ है और आपके पास प्रूफ है तो यहाँ पर लिस्ट में एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा अपना नाम, ठीक है, एप्लीकेशन आईडी के थ्रू, ठीक है, या फिर फादर नेम के थ्रू या हस्बैंड नेम अगर आप मैरिड हो तो ये चीज जो है वो जरूर चेकआउट कीजिएगा ताकि आपका गलती से नाम ना आया हो। ठीक है, एक और लिस्ट है यहाँ पर जो कि है आपकी जिनकी फीस जो है वो सबमिट नहीं हुई है। ज्यादातर इशू इसी में ही पड़ते हैं कि जो फीस कई बार क्या होती है, फीस सबमिट हो जाती है बट वहां पर जो है वो रिजेक्शन लिस्ट में आपका नाम आ जाता है। तो यहां पर कुछ कैंडिडेट दिए गए हैं जिनकी फीस जो है वो HPSSC द्वारा बोला जा रहा है कि नहीं रिसीव हुई है, तो आप इसको जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। अगर आपको लगता है कि आपकी फीस रिसीव, जो आपने फीस जो है वो सबमिट करवाई थी और आपके पास उसकी जो है वो प्रूफ भी है, तो आप जो है वो ऑफिशियल मेल पर जाकर HPSSC को जो है वो भेज सकते हो। और ऑब्वियस बात है कि आपका जो है वो नाम आसानी से जो है वो उसमें आ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ जो है वो ध्यान रखिएगा, एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, ऐसा ना हो कि आप चेकआउट ना करें और उसके बाद लास्ट में जो है वो आपको दिक्कत पड़े। तो अगर फीस की बात करें तो टोटल कैंडिडेट जो हैं वो आपके 536 हैं, जिसमें बोला गया है कि 536 की फीस जो है वो सबमिट नहीं हुई है। तो ऐसा कुछ यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया है कि आप सबमिट कर सकते हो, बट मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर आपके पास फीस का प्रूफ है तो आप जरूर जो है वो ईमेल कीजिएगा या फिर डायरेक्टली जो है वो उनको कॉल कीजिएगा। तो ये कुछ तीन इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन थे। बाकी जिनसे जो है वो मांगा गया है कि आपको जो है वो सबमिट करना है तो वो एक बार ज़रूर तीन दिन के अंदर जो है वो सबमिट कर दीजिएगा, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बोनाफाइड हिमाचली, नहीं तो आपका नाम भी जो है वो रिजेक्ट लिस्ट में डाल दिया जाएगा। और बाकी क्लर्क सेक्रेटरीट की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो कोर्सेज आप हमारे ज्वाइन कर सकते हो। ये तीनों लिस्टें आपको जो है वो Telegram पर भी मिल जाएगी हमारे, ठीक है, डिस्क्रिप्शन से जाकर आप ज्वाइन कर सकते हो या फिर ऑफिशियल वेबसाइट से चेकआउट कर लीजिए। और कोर्सेज की डिटेल जो है वो आपको GK STUDY ऐप पर मिल जाएगी, वहां पर जाकर आप क्लर्क दो हज़ार बाईस कूपन कोड यूज कीजिए और बहुत सारा मटेरियल जो है वो आपको रिवीजन के लिए मिलेगा। Thanks for watching, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।